Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. आज हम बात करने वाले हैं Dixon Technologies इस स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक के बारे में हम पहले भी फंडामेंटल एनालिसिस कर चुके हैं, लेकिन फिर भी इसके ऊपर मैं आपको वीडियो बनाकर बता रही हूँ क्योंकि इसमें कुछ पॉजिटिव मूवमेंट बनते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। Dixon Technologies ये स्टॉक हमें आगे के कुछ सालों में बहुत ही ग्रोथेबल मूवमेंट दिखा सकता है, जिस वजह से आपको भर भर के इसके अंदर प्रॉफिट होते हुए देखने को मिलेगा। इसमें कि एक अनाउंसमेंट मैनेजिंग डायरेक्टर ने की है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट देखने को मिलती है, जो कि रेवेन्यू के रिलेटेड देखने को मिल रही है। 6,200 करोड़ रुपए से रेवेन्यू इनका बढ़कर 10,000 करोड़ रुपये के अब भी जाते हुए हमें देखने को मिल सकता है। इसके अंदर ये लगातार इंप्रूवमेंट करते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं अतुल लाल के हिसाब से कहा जाए तो। नेक्स्ट लेवल पर इसमें देखा जाए तो पिछले रेवेन्यू में हमें 4,400 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू देखने को मिला था, जो कि काफ़ी गिरावट वाला देखने को मिल रहा था। इसके पीछे का रीज़न देखा जाए तो कोविड की वजह से हमें इसके अंदर कमतरता देखने को मिल रही थी, लेकिन अब लगातार कंपनी अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स भी अच्छे शो करने पर फोकस कर रही है और साथ ही साथ इसके रिटर्न भी हमें ज़बरदस्त देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट लेवल पर इसकी बात की जाए तो he is also expecting a 25 to 30% C A G R run return post financial 2022 देखने को मिल रहा है। अब ये सी जी आर मतलब क्या है? कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट, इसका फुल फॉर्म हमें देखने को मिलता है। अब इसका एग्जांपल देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट अमाउंट आपने 15,000 इसके अंदर रखी जाए और इसका जो सी ए जी आर है वो 30% रहा जाए फॉर द ईयर 5 ईयर्स, तो इसकी अमाउंट अपने को 1.86 लाख में देखने को मिल सकती है। तो ये तो हो गया सी ए जी आर के रिलेटेड। नेक्स्ट लेवल पर बात की जाए तो इसके फ्राइडे के जो चार्ट पैटर्न के हिसाब से देखा जाए तो इसमें क्वांटिटी 29 उठाई जा रही है विथ ए बाइंग प्राइस इसमें 3624.60 पर भी लोग इसमें बाय करते हुए देखने को मिल रहे हैं। डिलीवरी क्वांटिटी देखा जाए तो 39.29% की देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पे इसके फंडामेंटल की बात की जाए तो इसका आर ओ हमें 26.2% का देखने को मिलता है। आर ओ सी की बात की जाए तो 34.2% का इसका आर ओ सी देखने को मिल रहा है। जहाँ तक कि इसके कॉर्पोरेट एक्शन की बात की जाए तो हाल ही में इस स्टॉक ने टेन इस टू टू का स्प्लिट भी किया था और एनुअल जनरल मीटिंग में 21 सितंबर 2020 को इंटीरियम डिविडेंड भी दिया था रुपीज़ फोर का। इसको देखा जाए तो हमें ये साफ बात पता चलती है कि स्टॉक हमें रिटर्न देने की कोशिश कर रहा है, हर तरफ से हमारा फ़ायदा करने की कोशिश करते हुए देखने को मिल रहा है। और जहाँ तक कि इसके पॉजिटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो कंपनी हैज़ रिड्यूस डेप्ट भी देखने को मिल रही है। Company is expected to give the good quarterly results, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। नेक्स्ट लेवल पर जो इसके सी जी आर की बात की जाए तो company has deliver good profit growth 59.42% की लास्ट 5 ईयर से हमें ग्रोथ भी इसके अंदर देखने को मिल रही है। जहाँ तक कि Dixon Technologies के लॉन्ग टर्म के चार्ट पैटर्न की बात की जाए फॉर द 5 ईयर्स तो इसमें हमें 583.74% का रिटर्न भी देखने को मिलता है, जो कि एक ज़बरदस्त और एक मल्टीबैगर स्टॉक की निशानी देखने को मिलती है। आई होप आप ये न्यूज़ का ज़रूर फायदा उठाएंगे। So thank you so much.